आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सॉल्यूशन पाओ। Download now.
Hello everyone, how is F related to P? F का P से क्या कनेक्शन है? First statement P has two sister M and N. Second है F's mother is the sister of M father. सबसे पहले हम स्टेटमेंट वन से चेक करेंगे। P has two sister, P की टू सिस्टर है M N. पर इससे क्या हमारा पहले का आंसर आ रहा है F related to P, तो F स्टेटमेंट में ही नहीं दिख रहा है, सो फर्स्ट अलोन से तो नहीं आंसर आएगा। सेकंड देखें, F's मदर मतलब F की मदर कैसे बनेगी? F है, F की मदर का बनेगी डबल लाइन पर। F's मदर इज, ये mother sister of M father, ये कौन है? सिस्टर है। किसकी सिस्टर है? M के फादर की। तो यहाँ कौन बनाते हैं हम? M के फादर बनाते हैं, ठीक है। यहाँ कौन बनाते हैं हम? M के फादर। तो ये कौन है? M के फादर। और ये कौन है भाई? F की मदर। ये इनकी कौन है? सिस्टर है। तो हमने यहाँ लिख दिया ये कौन है भाई? सिस्टर है। अब हमें बोला है how is F related to P. F का P से कनेक्शन, तो इस कहानी में P ही नहीं है, ठीक है। तो ये इससे भी हमारा आंसर नहीं आएगा। ऊपर वाले में कौन नहीं था? तो ऊपर वाले में F नहीं था, यहाँ P नहीं है। अब यदि हम इन दोनों को मर्जअप कर दें, मर्जअप कर दे का क्या मतलब है? M और N किसकी सिस्टर्स हैं? P की। तो M तो है, यहाँ देखो मर्ज करते हैं फ्रॉम वन एंड टू। ये डायग्राम हमारा अगेन देखिए, ये डबल लाइन पर कौन है? प्लस बने फादर, और इधर डबल लाइन पर कौन बने हैं? मदर बनी हुई है। किसकी है ये? F की। और ये किसके फादर है? M के। अब हमें बोला है क्या भाई कि M और N सिस्टर हैं, किसकी? P की। तो M भी सिस्टर, N भी सिस्टर, किसकी? P की। इन दोनों को मर्ज करने से हमें आंसर मिलेगा क्या? How is F related to P. F का P से क्या कनेक्शन है? तो यहाँ पर ये आंसर क्या आ रहा है? कजिन। मतलब किससे आ रहा है? दोनों को मर्ज करने से क्या आ रहा है? कजिन, मतलब both one and two are sufficient.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।